हेलो फ्रेंड्स, मैं MITHILESH KUMAR आपका स्वागत करता हूं। तो हम लोग स्टडी कर रहे हैं ट्रैक्शन सिस्टम। तो ट्रैक्शन सिस्टम में हम लोगों ने कल देखा था ओवरहेड सिस्टम और करंट कलेक्टिंग सिस्टम का हम लोग इंट्रोडक्शन देखा था, ठीक है। Then last में हम लोग देखा था कि तीन तरीके का करंट कलेक्टिंग सिस्टम होता है, जिसके बारे में वन बाई वन स्टडी करेंगे। पहला है आपका Trolly Collector, दूसरा है बॉ कलेक्टर एंड तीसरा है पेंटोग्राफ, ठीक है। तो इन तीनों के बारे में अपन वन बाई वन करके स्टडी करेंगे। कहने का मतलब ये है कि जो हमारा ओवरहेड सिस्टम है, ठीक है, जैसे अपन क्या करते हैं कि अपने घर के आसपास देखें तो क्या होता है कि, कि पोल पे वायर जाता है, ठीक है, और वहाँ से सप्लाई लाने के लिए अपन क्या करते हैं कि उस पोल से अपन वायर लेके जाते हैं और then वो वायर अपने मीटर तक आता है, then metre से सप्लाई अपने घर में आती है। ऐसा तो है नहीं कि पोल आपके घर के पास से निकल जाए तो आपके घर में सप्लाई आ जाए, ठीक है, मोबाइल टावर की तरह, क्लियर। तो then हमारा एक साधन होता है कि हम वायर से हम लोग क्या करते हैं कि उस पोल से अपन क्या करते हैं कि कनेक्शन लेते हैं और then वो कनेक्शन अपने घर में आता है, then अपने घर में सप्लाई आती है, ठीक है। ठीक उसी तरीके से हम लोगों ने ओवरहेड सिस्टम बना दिया, ठीक है। अब ओवरहेड सिस्टम बना दिया और अपने को क्या करना है कि जो भी ट्रॉली है, बसेस है, ट्रामवेज है, उसको अपने को क्या करना है, अपने को सप्लाई चाहिए, इलेक्ट्रिकल सप्लाई चाहिए, ठीक है। तो वो इलेक्ट्रिकल सप्लाई कैसे आएगी, तो उस इलेक्ट्रिकल, उस ओवरहेड जो वायर है, जो कॉन्टैक्ट वायर है, वहाँ से अपने को करंट को कलेक्ट करना है और करंट को कलेक्ट करके अपने को कहाँ पे देना है, अपने को लोकोमोटिव को देना है, ठीक है। तो then उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, एक सिस्टम यूज करते हैं और उस सिस्टम को और बोलते हैं current collecting system. Current collecting system वो एक सिस्टम होता है जो क्या करेगा कि जो आपका कॉन्टैक्ट वायर को टच करता है और उस कॉन्टैक्ट वायर में हमेशा जो क्या होता है पावर फ्लो होते रहता है, ठीक है। और जैसे ही जो जो आपका करंट कलेक्टिंग सिस्टम में कॉन्टैक्ट वायर को टच करेगा उसमें भी करंट फ्लो होने लगेगा, ठीक है। और then वो करंट अपने लोकोमोटिव इंजन में आ जाएगा, जिससे अपनी मोटर रन करेगी, अपना लोकोमोटिव चलने लगेगा, ठीक है। तो इस तरीके से अलग-अलग करंट कलेक्टिंग सिस्टम है। अगर अपन करंट कलेक्टिंग सिस्टम को यूज नहीं करें तो then आपका करंट कैसे आएगा लोकोमोटिव के अंदर, ठीक है। जब करंट नहीं आएगा तो अपना लोकोमोटिव अपना रन नहीं करेगा, ठीक है। तो अलग-अलग तरीके के हम लोग करंट कलेक्टिंग सिस्टम यूज करते हैं, जो कि आपका आपने देखा होगा कि जो रेलवे ट्रेन होती है उसके छत के ऊपर एक अ, मतलब कि आपका करंट कलेक्टिंग सिस्टम होता है जो कि ओवरहेड वायर को टच करते रहता है, ठीक है। उसी को बोलते हैं करंट कलेक्टिंग सिस्टम, ठीक है। क्योंकि वो जैसे ही टच करेगा उससे करंट फ्लो होने लगेगा और वो फ्लो होकर सीधे कहाँ पे आ जाएगा, लोकोमोटिव के अंदर, और then वहाँ पे जो भी आपकी मोटर्स वगैरह है वो ऑपरेट होने लगेगी और then आपका लोकोमोटिव चल पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे अलग-अलग हम लोग देखेंगे, अलग-अलग जो आपका करंट कलेक्टिंग सिस्टम है, ठीक है, कि किस किस तरीके का हम लोग अपने इंडिया के अंदर या पूरे वर्ल्ड में हम लोग किस तरीके का करंट कलेक्टिंग सिस्टम यूज़ करते हैं, ठीक है, उनका क्या किस स्पीड के लिए यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, और क्या ड्रॉबैक वगैरह है। तो इसमें पहला जो है वो है आपका ट्रॉली सिस्टम, ठीक है। जो पहला current collection सिस्टम उसका नाम है ट्रॉली सिस्टम, ठीक है। तो ट्रॉली सिस्टम भी क्या होता है कि बिल्कुल जो आपका ट्रामवेज आपने देखा होगा, ट्राम की बात करें तो अपने इंडिया के अंदर या आपने मूवी वगैरह में भी देखा होगा कि जो अपनी सड़क होती है, सड़क के बीच में भी छोटी छोटी दो दो बोगी की जो ट्रामवेज है वो चलती रहती है, ठीक है। और उनके ऊपर जस्ट लाइक ओवरहेड वायर होता है उसे टच करते रहता है, मतलब बीच सड़क पे ही गाड़ी भी चल रही है और बीच सड़क पे उनका ट्रैक बनाया हुआ है। अगर अपने इंडिया की बात करें तो कोलकाता एक ऐसा शहर है जहाँ अभी भी पुराना अंग्रेजों के टाइम का ट्रामवे चल रहा है, ठीक है। उस ट्रामवे के लिए बीच सड़क पे ही हम लोग क्या करते हैं कि उनके लिए ट्रैक बनाया हुआ है, ठीक है, और उनके स्पीड थोड़ा सा स्लो होता है और वो चलते रहती है। तो then उसके लिए भी क्या होता है कि वैसे नहीं चलती है, उसमें हम लोग क्या करते हैं कि जस्ट ऊपर उसके जो ओवरहेड वायर निकला हुआ रहता है उसे हम लोग सप्लाई लेते हैं, ट्रामवे को देते हैं और उससे आपका ट्रामवे क्या होता है आपका रन करता है, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग उसको रन कराने के लिए ट्रामवे में भी हम लोग क्या करते हैं करंट कलेक्टिंग सिस्टम यूज करेंगे, ठीक है। तो जो पहला है वो है आपका ट्रॉली, ठीक है, Trolly Collector. Trolly Collector भी एक तरीके का कलेक्टिंग सिस्टम है जिसके थ्रू हम लोग क्या करते हैं करंट को कलेक्ट करते हैं और जो भी अपना इंजन है, लोकोमोटिव है जो कि इलेक्ट्रिकल ऑपरेटेड है, उसको हम लोग ऑपरेट कराते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे ये सिंपल आपका Trolly Collector है, इसमें सिंपल देखिए इसमें कुछ नहीं होता है, ये एक व्हील होता है, ठीक है, एक व्हील होता है और ये आपका क्या है, ये आपका कॉन्टैक्ट वायर है, ठीक है, ये आपका क्या है, कॉन्टैक्ट वायर है। अगर इसकी हम लोग बात करें तो ये आपका कॉन्टैक्ट वायर है, ठीक है, और इस तरीके से ये व्हील लगा हुआ रहता है, ठीक है, स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट्स होते हैं, ठीक है, इसके अंदर। और जैसे, ठीक है, इसका इस तरीके से इनका ट्रॉली आपका कलेक्टर होता है, इसके एक इंड पे इस तरीके से व्हील लगा हुआ होता है और दूसरा जो ये इंड है ना, ठीक है, वो क्या होता है कि जो ट्राम या बस की छत पे क्या होता है, फिक्स होता है, ठीक है, फिक्स होता है। जैसे जैसे चल, जैसे जैसे आपकी ट्रामवे चलेगी, ठीक है, जैसे आपका मान लीजिए कि ये ट्रामवे है, इस तरीके से हम लोग देखें ये ट्रामवे है, ठीक है, और ये आपका क्या है, सिंपल ट्रैक बना रखा है, ठीक है। तो अगर हम लोग बात करें ट्रामवे जैसे जैसे चलेगी तो ये भी धीरे धीरे स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट है, धीरे धीरे खसकता हुआ चला जाएगा। इसको जब तक इसको टच कर रहा है तो इससे आपका करंट क्या होगा, कलेक्ट होके यहाँ तक आ जाएगा और then अपना क्या होगा कि जो अपना ट्रामवे है वो मूव करेगा, ठीक है। तो इस तरीके से इनका एक जो इंड है इस कॉन्टैक्ट वायर को टच करता रहता है, जो दूसरा है यहाँ पे इसके रूफ पे, इसके छत पे क्या होता है वो फिक्स होता है, ठीक है, इस तरह से फिक्स होता है। और इसका कंस्ट्रक्शन कुछ इस तरीके का होता है, मैंने आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। इसमें ये व्हील्स होते हैं, ठीक है, व्हील्स होते हैं और वो जो व्हील्स होते हैं जस्ट जो कॉन्टैक्ट वायर के बीच में हो जाते हैं, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा कि जैसे हम लोग कुआं उआ से पानी निकालने के लिए किस तरीके से वहाँ पे हम लोग क्या करते हैं कि एक तरीके से पुली लगाते हैं और उस पुली पे अपना रस्सी देखते हैं, दे के ऐसे ऐसे खींचते हैं, ठीक है। तो पुली क्या करती है, वो रोटेट करती है, ठीक है। इसलिए हम लोग ऐसा करते हैं ताकि ईजिली वो इजीली मतलब स्मूथ हो उसको खींचने में, ठीक है। तो और जो आपका सिंपल सा है, जो आपका रस्सी है उसी पुली से होते हुए नीचे भी जाती है, जैसे बाल्टी भर जाता है, जैसे हम लोग खींच लेते हैं। तो कुछ उसी पुली की तरीके का अरेंजमेंट इसका भी होता है, ठीक है, कि बिल्कुल क्या होता है कि ये ये व्हील होता है, ठीक है, चक्के की तरह होता है उनके, ठीक है, और दोनों ये बीच में क्या होता है, कॉन्टैक्ट वायर के बीच से ये गुजरते जाता है, ठीक है, और जो कॉन्टैक्ट वायर को टच करता है तो देन वहाँ से आपका क्या होगा, करंट कलेक्ट होता है, ठीक है, और यहाँ पे करंट आता है और देन इसका सिस्टम वर्क करता है और ये जो ट्रामवे या ट्रामवे या ट्रॉली बसेस है वो धीरे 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 आगे की तरफ मूव करती है, ठीक है। तो इस तरीके से आपका ये सिंपल आपका क्या होता है, Trolly Collector, ठीक है। तो ये व्हील है, एक एक व्हील तो इसे इसका एक पार्ट जो है इस कॉन्टैक्ट वायर से कनेक्टेड है, जो दूसरा है इस ट्रॉली बसेस के ऊपर क्या होता है, फिक्स होता है, ठीक है। देखिए इसमें आगे, the trolley collector is universally employed with tram tramways and trolley buses. आपसे पूछा जा सकता है कि जो Trolly Collector है वो किसके लिए यूज किया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके का ये जो Trolly Collector है जिसका मेन काम है करंट को कलेक्ट करना, ये स्पेशली यूज किया जाता है आपका ट्रामवेज के लिए, ठीक है, एंड आपका जो ट्रॉली बसेस है उसके लिए हम लोग यूज करते हैं, ठीक है, उसके लिए अपन क्या करते हैं, यूज करते हैं, क्लियर। या आप लोगों ने बहुत, बहुत जगह ऐसा देखा होगा कि बहुत जहाँ माइंस वगैरह होती है वहाँ भी इस तरीके से लिफ्ट का सिस्टम लगाया हुआ रहता है, ठीक है, कि उसमें भी वो इलेक्ट्रिकल ऑपरेटेड होता है, ठीक है, कि वो धीरे धीरे जो अपना वायर होता है उस पर स्लाइड करते हुए जो ट्रॉली है वो आगे की तरफ बढ़ती जाती है, ठीक है। तो उस तरीके से भी हम लोग उसको देख सकते हैं, ठीक है। तो जो Trolly Collector है स्पेशली यूज किया जाता है ट्रामवेज के लिए एंड ट्रॉली बसेस के लिए, क्लियर। आगे इसमें देखिए Trolly Collector के बारे में बोल, this consist of a grooved gun metal wheel, ठीक है। ये क्या होता है कि इसको बोलते हैं कि ये जो व्हील होता है वो ग्रूव्ड गन मेटल का बना हुआ रहता है। ये जो व्हील है ये पहिया है, ठीक है। This consist of a grooved gun metal और ग्रूव्ड स्लाइडर शूज, ठीक है। और यहाँ पे क्या होता है, ग्रूव्ड स्लाइडर शूज होता है with carbon insert carried at the one end of a long pole, ठीक है। ये आपका एक लॉन्ग पोल है, इसके एक सिरे पे तो क्या है, एक इस तरीके का व्हील होता है, ठीक है। यहाँ पे स्लाइडिंग कांटेक्ट होता है कार्बन का, वो कार्बन का इसलिए होता है, सॉफ्ट मटेरियल होता है ताकि स्पार्किंग नहीं हो, ठीक है। कोई ये जो आपका कॉन्टैक्ट वायर ऑलरेडी किसी ना किसी मटेरियल का बना हुआ होगा, ठीक है। अगर उस तरीके से हम लोग यहाँ पे कोई और मटेरियल यूज करें, सॉफ्ट मटेरियल यूज नहीं करें, तो ये व्हील इसको बार बार इसको व्हील तो जो है इसको टच करता हुआ आगे निकलेगा, ठीक है, तो उसमें स्पार्किंग होने लगेगी। इसलिए हम लोग कार्बन हमेशा सॉफ्ट मटेरियल होता है, ठीक है, और करंट कलेक्टिंग के लिए अपन कार्बन यूज करते हैं ताकि आपका स्पार्किंग नहीं हो, ठीक है। आगे देखिए, The other end of this pole is hinged, ठीक है, इसका एक जो एंड है इस पे तो व्हील लगा हुआ है, और जो दूसरा जो एंड है हिंज्ड मतलब लटका हुआ, to a swivelling base fix to the roof of the vehicle, ठीक है। एक एंड पे तो आपका व्हील ग्रुप गन मेटल का बना हुआ रहता है, एक एंड पे तो आपका क्या है एक व्हील लगा हुआ है जो इस स्लाइडिंग कॉन्टेक्ट होता है जो इसको कॉन्टेक्ट वायर को टच करता है। जो दूसरा है इस ट्रॉली वायर के ऊपर क्या होता है, ये इस छत के ऊपर ये इसका क्या है रूफ है, इसके ऊपर आपका क्या होता है swivelling base fix to the roof of the vehicle, ठीक है। इस व्हीकल के ऊपर क्या कर दिया जाता है, इसको दूसरे एंड को फिक्स कर दिया जाता है। क्लियर। आगे देखिए, necessary upward pressure for the pole and the current collector is achieved by means of spring, ठीक है। देख, यह तो आपका पोल हो गया, पोल के यहाँ पे करंट कलेक्टिंग सिस्टम लगा हुआ है, ठीक है, और एक एंड जो है आपका रूफ के ऊपर कनेक्टेड है। तो हम लोग हमेशा कोशिश करते हैं कि एक प्रेशर बना के रखते हैं कि ये जो current collector है ना, ये हमेशा इस कॉन्टेक्ट वायर को टच करे। जब इसको टच करेगा तभी तो करंट कलेक्ट होगा, जब इसको टच नहीं करेगा तो करंट कलेक्ट ही नहीं होगा। तो इसको हमेशा इस प्रेशर को मेंटेन रखने के लिए हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे स्प्रिंग यूज करते हैं, एक स्प्रिंग यूज करते हैं, और स्प्रिंग क्या करते हैं, हमेशा उस प्रेशर को बनाए रखता है, ठीक है, ताकि जो आपका करंट कलेक्टिंग सिस्टम है, ये जो आपका व्हील है, इसको हमेशा टच करता रहे, तभी कंटिन्यूस अपना करंट क्या होगा, कलेक्ट होगा। क्लियर। आगे देखिए, as two trolley wire are required for a trolley buses. कहने का मतलब ये है कि ये जो इस तरीके का जो ट्रॉली बसेस है उसमें दो कॉन्टेक्ट वायर का रिक्वायरमेंट होता है, ठीक है, एक से काम नहीं चलता है, ठीक है। इसलिए काम नहीं चलता है कि अगर हम सिंपल हम लोग बात करें कि कल ही हम लोग ने डिस्कस किया था कि अगर जो, अगर हम लोग रेलवेज की बात करते हैं तो या सिंगल फेज की बात करते हैं या डीसी की बात करते हैं तो पेंटोग्राफ की सहायता से एक फेज आ गया, ठीक है, और जो उसकी पटरी होती है, ठीक है, उसकी सहायता से हम लोग क्या करते हैं कि एक न्यूट्रल अपने को न्यूट्रल मिल जाता है, ठीक है, जो कि अपना रिटर्निंग पाथ देता है और सर्किट कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। बट यहाँ पे जो इसके व्हील्स होते हैं, ठीक है, ये बसेस, बस भी हो सकता है, ठीक है, इस तरीके से आपका बस जो होता है वो इंसुलेटिंग होता है, ठीक है, तो then आपका रिटर्निंग पाथ कहाँ से मिले, इसलिए यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं कि दो कॉन्टैक्ट वायर का रिक्वायरमेंट होगा, ठीक है, एक तो फेज होगा, दूसरा अपना न्यूट्रल के लिए भी हम लोग क्या करें, रिटर्निंग पाथ देने के लिए भी हम लोग इस तरीके से यूज करते हैं। तो then हम लोग यहाँ पर देखें कि, कि इस तरीके के ट्रॉली बसेस के लिए दो अपने को ट्रॉली वायर का रिक्वायरमेंट होगा। इस लिख दिया मैंने, as two trolley wire are required, ठीक है, मतलब कि सेम यहाँ पे एक और ट्रॉली वायर का रिक्वायरमेंट होगा इसके लिए, ठीक है, एक वायर से जरूरत नहीं होगा अपने को, टू ट्रॉली वायर का रिक्वायरमेंट होगा। As two trolley wire are required for a trolley, एक ट्रॉली के लिए, ठीक है, इस ट्रॉली के लिए दो ट्रॉली वायर का रिक्वायरमेंट होगा।
As a separate trolley collector, ठीक है। तो यहाँ पे अलग-अलग दो कलेक्टर लगाने पड़ेंगे, ठीक है, और देन अपना पे सप्लाई मिलेगा। क्योंकि यहाँ पे क्या होगा कि अपने को अगर एक ही अगर हम लोग ट्रॉली वायर यूज करें तो देन अपने को यहाँ पे न्यूट्रल नहीं मिल पाएगा। उस न्यूट्रल के लिए हम लोग क्या करते हैं कि दो ट्रॉली वायर यूज करते हैं अलग-अलग, ठीक है। A separate trolley collector is provided for each wire, ठीक है। हर एक वायर के लिए, जैसे ये एक वायर हो गया, दूसरे वायर के लिए अलग Trolly Collector अपने को यूज में लेना पड़ेगा, ठीक है। The base been mounted slide by slide, side by side, ठीक है। और जो इनका बेस है, ठीक है, एक बेस एक तो यहाँ पे आपका यहाँ पे फिक्स कर दिएगा और इसी के ऊपर आपका ये दूसरा भी इस तरीके से क्या कर दिया जाएगा, फिक्स कर दिया जाएगा, और इस तरीके से ये भी ये क्या करेगा, इसको टच करेगा, ठीक है। The base been mounted side by side, मतलब दो अपने को दो Trolly Collector होगा, ठीक है, तो उनके लिए बेस भी क्या होगा, एक का बेस तो ये हो गया, दूसरे के लिए भी बेस ये होगा, ठीक है, क्लियर। <clears throat> आगे देखिए, the pressure for wheel is approximately ten K G. ये जो व्हील होता है ना, ठीक है, जो कि आपको इसको टच कर रहा है, ठीक है, उसका जो, अ, प्रेशर जो होता है वो कितना होता है, टेन के जी होता है। And for a carbon insert slider is approximately seventy K G, ठीक है। और जो यहाँ पे जो कार्बन इंसर्ट किया जाता है, ठीक है, एक तो व्हील हो गया, इसके अंदर कार्बन को इंसर्ट किया जाता है और वो क्या करता है कि इसको टच करता है, क्योंकि कार्बन इसलिए हम लोग यूज करते हैं ताकि आपका स्पार्किंग नहीं, नहीं हो, ठीक है। तो देन उसका वेट कितना होता है, सत्रह के जी होता है। आपको ध्यान में रखना है कि the pressure of wheel is, जो इस व्हील का प्रेशर होता है वो कितना होता है, टेन के जी होता है। And for a carbon insert slider is approximately seventeen K G, ठीक है। और जो यहाँ पे कार्बन इंसर्ट किया जाता है स्लाइडिंग के लिए और यही आपका इस वायर को टच करता है, उसका वेट कितना होता है, सेवनटीन के जी होता है, ठीक है। देखिए इसमें कुछ पॉइंट्स और है, उसको हम लोग देखते हैं। आगे देखिए इसमें आगे जो पॉइंट है, ठीक है, इसका कुछ ड्रॉबैक है, उस ड्रॉबैक को देख लेते हैं। The main drawback of the trolley collector is that it has be rotated through 180 degree for reversing the direction of motion of the vehicle, ठीक है। मान लीजिए कि जो आपका ट्रेन है इस डायरेक्शन में चल रही है, ठीक है, अगर अपना जो इसका डायरेक्शन रिवर्स करना हो, ठीक है, रिवर्स करना हो तो देन क्या होगा कि सिंपल जो, अ, अ, करंट कलेक्टिंग सिस्टम के कंपेरिजन में ये क्या है, मुश्किल है, क्योंकि ये क्या करेगा, 180 का मतलब क्या होता है, यही तो होता है 180, वही तो होता है 180, ठीक है। तो क्या होगा कि पूरा ही ये 180 में क्या होगा, रिवर्स होगा, जो कि बहुत मुश्किल है। ऊपर तो ऑलरेडी आपका क्या होगा, ऊपर ऑलरेडी आपका ये क्या है, कॉन्टेक्ट वायर है, ट्रॉली वायर है, ठीक है। तो देन जैसे ही इसका जो डायरेक्शन रिवर्स होगा, ठीक है, दूसरे सिस्टम इस तरीके की परेशानी नहीं आती है, ठीक है।
बट इसमें क्या होगा कि इसको 180 डिग्री पे ये क्या होता है, रिवर्स होता है, जो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है इसको रिवर्स करना, क्योंकि ट्रेन अगर इस डायरेक्शन में जाए तो इसका डायरेक्शन भी क्या होगा, इस डायरेक्शन में होना चाहिए, तभी तो इसको ये स्लाइड करता हुआ आगे बढ़ेगा। तो ये इसका बहुत बड़ा ड्रॉबैक है। The main drawback of trolley collector is that it has been rotated, ठीक है, ये रोटेट करेगा थ्रू 180 डिग्री, ठीक है, for reversing the direction of motion of the vehicle, ठीक है। जैसे ही हम लोग इसके आपके स्पीड को हम लोग, सॉरी, इसके डायरेक्शन को अभी इस डायरेक्शन में आ रहे हैं, अगर इसके डायरेक्शन को रिवर्स करें तो वन, ये 180 डिग्री पे क्या हो गया, रोटेट करेगा, ठीक है। ये इसका बहुत बड़ा ड्रॉबैक है, clear. Another drawback particularly with the trolley wheel collector is that there is poor contact between the wheel and trolley wire. इसका अनदर ड्रॉबैक यही है कि जो आपका ये कॉन्टैक्ट वायर है, इसी को ट्रॉली वायर बोल लो, ठीक है, दोनों सेम ही होता है, ठीक है, कि जो आपका ये व्हील है और ये ट्रॉली वायर के बीच में जो कॉन्टैक्ट होता है ना, वो पुअर होता है, ठीक है, मतलब कि पुअर होता है कि अब स्पीड जैसे ही जाता होगा ना, ये क्या करेगा, कॉन्टैक्ट छोड़ देगा, जैसे ही कॉन्टैक्ट छोड़ देगा तो सप्लाई यानी बंद हो जाएगी, जब सप्लाई यानी बंद हो जाएगी तो अपने को यहाँ पे सप्लाई नहीं मिलेगी, तो अपनी जो ट्रॉली बसेस वगैरह है वहीं के वहीं स्टॉप हो जाएगी। तो ये इसका दूसरा ड्रॉबैक है। Another drawback particularly with the trolley wheels collector is that there is poor contact between the wheel, between the wheel and the ये Trolly Collector के बीच में पुअर कॉन्टैक्ट होता है, ठीक है, अच्छा कॉन्टैक्ट नहीं होता है, ठीक है, क्लियर। आगे देखिए, the trolley collector is suitable for comparative low speed, और यहाँ पे आ गया कि जो आपका Trolly Collector है वो लो स्पीड के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। अगर अपन इसको हाई स्पीड के लिए यूज करेंगे तो ये कॉन्टैक्ट क्या हो जाएगा, और जो आपका व्हील्स एंड जो ट्रॉली वायर के बीच का जो कॉन्टैक्ट है वो क्या हो जाएगा, छूट जाएगा। जब छूट जाएगा तो करंट ही कलेक्ट नहीं होगा, जब करंट कलेक्ट नहीं होगा तो जो आपका सिस्टम है वो आगे नहीं बढ़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे स्पेशली आपको लो स्पीड के लिए यूज किया जाता है। स्पीड आपसे पूछ सकता है 24 टू 30, ठीक है, लो स्पीड के लिए यूज किया जाता है 24 to 32 kilometre per hour speed के लिए ही यूज कर, इससे ऊपर के लिए अपन यूज नहीं करते हैं। अगर इससे ऊपर के लिए यूज करोगे तो क्या होगा, बियॉन्ड, बियॉन्ड का मतलब इससे ऊपर, बिहाइंड पीछे, बियॉन्ड आगे, बियॉन्ड का मतलब आगे होता है, बिहाइंड का मतलब होता है पीछे। बियॉन्ड दिस स्पीड, अगर इस स्पीड से अगर आगे आप इसको यूज करते हो, इस स्पीड से आगे के लिए, there is every possibilities of its jumping of the trolley wire, ठीक है। अगर इस स्पीड्स के आगे आप इसको यूज करते हो तो ये हो सकता है कि ये जो आपका जो कॉन्टैक्ट है, ठीक है, वो ट्रॉली वायर को क्या कर दे, छोड़ दे। ये जो व्हील है, ठीक है, इस ट्रॉली वायर को छोड़ दे, ठीक है। जब जैसे ही कॉन्टैक्ट को छोड़ देगा तो देन अपना करंट कलेक्ट नहीं होगा और अपना सिस्टम वही का वही स्टॉप हो जाएगा, ठीक है। The trolley collector is suitable for comparatively low speed, ये लो स्पीड के लिए यूज किया जाता है, जहाँ पे स्पीड दिया हुआ है 24 to 32 kilometre per hour. Beyond this speed, अगर इस स्पीड से हम लोग आगे इसको यूज करते हैं, there is every possibilities of its jumping of the trolley wire, ठीक है। तो जो व्हील है आपका इस ट्रॉली वायर को क्या करेगा, छोड़ देगा, ठीक है। जैसे ही छोड़ देगा तो देन आपकी सप्लाई बंद हो जाएगी और जो आपका ट्रॉली बसेस या ट्रामवेज है वहीं का वहीं स्टॉप हो जाएगा, ठीक। तो ये सिंपल सा कहानी था आपका ट्रॉली का, ट्रॉली बसेस का। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलेंगे बॉ कलेक्टर के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।